आज की मेरी रेसिपी इतनी बढ़िया और इतनी शानदार होने वाली है ना कि आप भी इस रेसिपी को देखकर मेरे बिल्कुल फ़ैन हो जाने वाले हैं। अगर आपसे भी वनीला स्पॉन्ज का बेस जो है बिल्कुल एकदम फ्लफ़ी, बिल्कुल स्पॉन्जी और रुई की तरह नहीं बनता है तो ये रेसिपी देखने के बाद पक्का अगर आप ट्राई करेंगे ना तो पहली बार में, फ़र्स्ट टाइम में आपका भी स्पॉन्ज काफ़ी बढ़िया बनेगा। तो इसके लिए हम एक बोल लेंगे, उसमें एक छलनी रखेंगे, उसके ऊपर हम डाल लेंगे वन कप मैदा, यानी एक कप मैदे का बेस बनाना है। उसके बाद हम यहाँ पर टू टेबल स्पून डाल लेंगे, या तो फिर से मैदा डालेंगे या फिर अगर कॉर्नफ्लोर है तो वो डाल सकते हैं। कॉर्नफ्लोर डालेंगे तो ज़्यादा वाइट कलर आएगा। वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और one fourth teaspoon baking soda. सारी चीज़ों यानी ड्राई ड्राई जो इंग्रेडिएंट है उन सभी को एक साथ अच्छे से छान लेंगे। फिर छानने के बाद दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे ये बढ़िया से मिक्स हो जाए। अब सबसे पहले कुछ भी करने से पहले हम जो एक हमारा बेकिंग का जो बर्तन है उसको हम ग्रीस कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको अंदर से ग्रीस कर दिया है। अब इसके ऊपर और ज़्यादा सेफ्टी के लिए मैंने लगाया है बटर पेपर। राइट साइड से बिल्कुल भी डस्टिंग मैदे की ना करें। उसके बाद मैंने लिए हैं दो बनाना, बिल्कुल पके हुए बनाना और एकदम वाइट और बिल्कुल अच्छे बनाना, अच्छी क्वालिटी के लिए है। इसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है one fourth cup oil. Oil कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो जिसमें अलग सा फ्लेवर ना आता हो। इसके बाद यहाँ पर आधा कप चीनी, आधा कप ही मैंने यहाँ लिया है दही और उसके बाद वन टेबल स्पून मैंने डाल दिया है वेनिला एसेंस। उसके बाद सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड किया है, बिल्कुल स्मूथ होने तक, एकदम क्रीम जैसा पेस्ट बन जाएगा हमारा। अब हमारा जो ड्राई इंग्रेडिएंट है उसमें हमारे ये वेट इंग्रेडिएंट को हम मिक्स करेंगे। तो अगर बनाना के थोड़े बहुत चंक्स रह भी जाए ना तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी हमारा केक है ना काफ़ी अच्छे से बेक हो जाएगा। अब कट एंड फोल्ड मेथड से हम जो सारा ड्राई इंग्रेडिएंट में है हमारा जो वेट इंग्रेडिएंट है वो डाल देंगे, यानी कि हम बैटर को इसमें डाल देंगे और इसका एक बहुत ही अच्छा सा स्मूथ सा बैटर बनाएँगे। तो ये देखिए कट एंड फोल्ड से मैंने ये बैटर बना लिया है। अब मैं हैंड विस्कर की सहायता से इसको थोड़ा सा और अच्छे से मिक्स कर लूँगी, लेकिन ओवर मिक्सिंग बिल्कुल नहीं करेंगे। तो ये देखिए काफ़ी बढ़िया से मिक्स हो गया है। अब मैंने एक जगह इकट्ठा कर लिया है। बहुत ज़्यादा लिक्विड ही हमारा जो बैटर है वो नहीं होना चाहिए, बेकिंग में बहुत ज़्यादा समय लगता है और केक जो बीच में से है ना पिचक जाता है। लेकिन ये देखिए अभी इसकी कंसिस्टेंसी मैं दिखा रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा थिक है, यानी कि बड़े बड़े से रिबन बन रहे हैं। तो थोड़ा सा मैंने दो से तीन चम्मच दूध लिया है, बस थोड़ा थोड़ा करके मैं इसकी कंसिस्टेंसी को ठीक कर लूँगी। दो तीन छोटे चम्मच दूध लिया है, आप देख पा रहे होंगे कि मैंने कितना दूध इसके अंदर डाला है और किस तरह की कंसिस्टेंसी मुझे चाहिए। बिल्कुल थोड़ा सा एक डेढ़ चम्मच दूध डालने के बाद हमारा जो बैटर है ये देखिए बिल्कुल इसके बढ़िया से जो रिबन है वो निकल रहे हैं, टूट नहीं रहे हैं। अब टैप कर दिया है। मैंने कढ़ाई में केक को बनाया है तो मैंने पहले से इसको प्री हीट होने के लिए रख दिया था। मैंने इसको पाँच मिनट पहले से प्री हीट किया हुआ है।
इसके ऊपर का जो स्टैंड था ना, वो मुझसे गलती हो गई थी, काफ़ी ज़्यादा हाइट का मैंने लगा दिया था। तो इससे जो केक है ना, ऊपर आते समय इसके ढक्कन से थोड़ा सा चिपक गया। तो जो उसका <laughs> ऊपर का शेप था वो हल्का सा ख़राब हो गया, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। मेरा केक 25 से 30 मिनट में मैंने मतलब इसको 20 मिनट के बाद ही चेक कर लिया था, क्योंकि मेरी कढ़ाई छोटी है ना तो इसमें बेकिंग काफ़ी बढ़िया सी हो जाती है। तो ये देखिए, नाइफ़ बिल्कुल क्लीन आया, मेरा ये केक है ना 25 मिनट में बेक हो गया था, लेकिन आप 25 मिनट बाद चेक कर लें, नहीं हो तो उसे दो से चार मिनट और जब बेक कर लें। तो ये देखिए, ऊपर से थोड़ा सा ढक्कन से चिपक गया था, पर कोई बात नहीं। अब हम इसको डीमोल्ड नहीं करेंगे, ढककर रख देंगे ठंडा होने के लिए आधे घंटे के लिए। अब इसके बाद आधे घंटे बाद मैंने इसको डीमोल्ड किया है। तो ढककर इसको ठंडा करना, उसी जो गरम गरम है उसी में इसको ढकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे क्या होगा, हमारे जो केक की सारी आइट साइड की सरफेस है ना, वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएँगी। केक हमारा है ना रुई की तरह बिल्कुल मुलायम हो जाएगा। तो ये देखिए, स्पॉन्ज हमारा बन के रेडी है। कोई कह नहीं सकता कि आपने इसको बनाना से बनाया है। अगर आप बनाना सिनेमन ब्रेड बनाना चाहते हैं ना, तो इसी रेसिपी को फॉलो करके आप ब्रेड वाला जो कंटेनर आता है उसमें डालकर इसकी बेक कर लीजिए, आपको बिल्कुल बढ़िया सी स्लाइस मिलेगी। तो ये देखिए, केक हमारा कितना अच्छे से फूला है, कितनी बढ़िया सी हाइट आई है और सिर्फ एक कप मैदे का बना हुआ है। आप अगर इसमें दो टेबल स्पून चाहें तो मैदा डाल लें या फिर दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डालें। कॉर्नफ्लोर डालने से क्या होगा कि केक है ना अंदर से बिल्कुल वाइट की तरह निकलेगा, जो बेकरी में केक मिलते हैं ना वो अंदर से वाइट वैसा। और अगर आप इसको कुकर में बेक करेंगे ना तो इसमें ऊपर भी यही वाला कलर आएगा। अगर हम कढ़ाई में बेक करेंगे ना तो ऊपर से थोड़ा सा वाइट रह जाएगा, लेकिन अगर कुकर में बेक करेंगे ना तो बिल्कुल ऊपर से भी इसमें इवन कलर आता है। तो मेरे काटने से ही आप देख सकते हैं, पता लग गया होगा कि कितना सॉफ्ट और एकदम स्पॉन्जी केक बना है। पूरी ताकत से भी अगर इसको दबा देंगे ना तो फिर से ये रुई की तरह वापस से उठ जाएगा। ये देखिए, मैंने बिल्कुल बहुत ताकत से आपको पहले भी करके दिखाया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। मैं लाऊँगी आपके लिए सारी रेसिपी इसी तरह से बिल्कुल आसान तरीके से कोई भी बना पाएगा, बिगनर्स भी ट्राई करेगा तो पहली बार में नो फेल रेसिपी।